नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS basic physics में। आज के इस वीडियो में हम कक्षा 12 जो NCERT की पाठ्यपुस्तक है उसके 10वें चैप्टर तरंग प्रकाशिकी का एक टॉपिक लेकर चलेंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हाइगेन के तरंग सिद्धांत से प्रकाश के अपवर्तन की व्याख्या। हम हाइगेन का तरंग सिद्धांत भी पढ़ चुके हैं और प्रकाश का अपवर्तन भी पढ़ चुके हैं। देखिए, मैं एक बार इन दोनों को पहले समझा देता हूं, फिर हम हाइगेन के तरंग सिद्धांत से प्रकाश के अपवर्तन की व्याख्या यहां पर करेंगे। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं प्रकाश का अपवर्तन होता क्या है। विद्यार्थियों, हम जानते हैं कि जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करता है तो वह अपने पथ से विचलित हो जाता है, अपने पथ से थोड़ा सा मुड़ जाता है, तो उस घटना को ही हम प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। उस घटना को ही क्या कहा जाता है? प्रकाश का अपवर्तन कहा जाता है। देखिए, ध्यान देंगे आप लोग सब एक बार बोर्ड पर, ये हमारे पास में है अंतरापृष्ठ। अंतरापृष्ठ एक ऐसा पृष्ठ होता है जो दो माध्यमों को अलग करता है। ये हमारे पास में है दो माध्यम, यह है माध्यम फर्स्ट और यह है माध्यम सेकंड। दो माध्यम है और दोनों माध्यमों को अलग करने वाला जो पृष्ठ है उसे हम कहते हैं अंतरापृष्ठ। और मैंने यहां पर इसे एम एम डैश से प्रदर्शित कर दिया है। क्लियर? जैसे ये कांच हो सकता है, ये वायु, ये वायु या जल हो सकता है, दोनों अलग-अलग माध्यम होने चाहिए। क्लियर? जब कोई प्रकाश की किरण पहले माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो देखिए इसका पथ होना तो इस तरीके से सीधा चाहिए था, बट ये अपने पथ से क्या हो जाएगी, थोड़ी सी मुड़ जाएगी। अपने पथ से थोड़ी सी क्या हो जाएगी, प्रकाश की किरण थोड़ी सी मुड़ जाती है, थोड़ी सी विचलित हो जाती है। तो इस घटना को हम प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं कि जब कोई प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो वह अपने पथ से विचलित हो जाती है। देखो, जानी तो ये यहां से चाहिए थी, बट ये अपने पथ से थोड़ी सी क्या हो गई है, विचलित हो गई है। तो इस घटना को हम कहते हैं प्रकाश का अपवर्तन। ये जो प्रकाश की किरण आ रही है पहले माध्यम में, इसको हम आपतित किरण कहते हैं। जो दूसरे माध्यम में अपने पथ से मुड़ जाती है इसको हम अपवर्तित किरण कहते हैं। और अंतरापृष्ठ के ठीक लंबवत है, जहां से प्रकाश की किरण टकरा रही है वहां से गुजरने वाला हम एक लंब लेते हैं जिसे अभिलंब कहा जाता है, नॉर्मल कहा जाता है, अभिलंब कहा जाता है। एन एंड एस से इसको रिप्रेजेंट करते हैं, एन एंड एस से इसको प्रदर्शित करते हैं। अब देखिए, ये जो आपतित किरण और अभिलंब है इसके मध्य का कोण है आपतन कोण कहलाता है, इसको हम आई से रिप्रेजेंट करते हैं। फिर ये जो अपवर्तित किरण है और अभिलंब है, इन दोनों के मध्य के कोण को हम आर से प्रदर्शित करेंगे, अपवर्तन कोण कहलाता है। तो देखिए ये है प्रकाश का अपवर्तन। एक बार इसकी डेफिनेशन फिर से सुन लीजिए कि जब कोई प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो वह अपने पथ से विचलित हो जाती है, तो इस घटना को हम प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। क्लियर? अब देखिए जब प्रकाश का अपवर्तन होता है तो ये कुछ नियम कायदों को फॉलो करेगा, तो उन्हें हम अपवर्तन के नियम कहते हैं। वैसे अपवर्तन के मूल तीन नियम हैं, सुन लीजिए, समझ लीजिए क्या है। पहला नियम तो यही है कि आपतित किरण, अपवर्तित किरण तथा अभिलंब तीनों एक ही तल में स्थित होते हैं, एक ही पृष्ठ के ऊपर तीनों मौजूद होंगे। दूसरा नियम क्या है, जिसे हम स्नेल का नियम भी कहते हैं। देखिए अपवर्तन का जो दूसरा नियम है वो स्नेल के द्वारा दिया गया स्नेल का नियम कहलाता है। क्या है एक्चुअल में सुन लीजिए कि आपतन कोण की ज्या, तो वो आपतन कोण की ज्या हो गई है साइन आई, और अपवर्तन कोण की ज्या, तो अपवर्तन कोण यहां पर आर है तो वो हो गया साइन आर. इन दोनों का जो अनुपात है वो नियत रहता है, इन दोनों का जो अनुपात है वो नियत रहता है, जो कि अपवर्तनांक के बराबर या पहले माध्यम और दूसरे माध्यम में प्रकाश के वेगों के अनुपात के बराबर होता है। क्लियर? यहां तक आप लोगों को समझ में आ जाना चाहिए। तीसरा नियम क्या है कि जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो अपने पथ से तो मुड़ी जाती है, बट उसके साथ में कुछ चीजें और भी बदल जाती है। जैसे प्रकाश की चाल बदल जाएगी, चाल में परिवर्तन आ जाएगा। यदि वो विरल से सघन में जा रही है तो चाल कम हो जाएगी, सघन से विरल में जा रही है तो चाल बढ़ जाएगी। क्लियर? इसके साथ में आवृत्ति में कोई परिवर्तन नहीं होता, बट तरंग दैर्ध्य बदल जाती है। प्रकाश का जो रंग है वो भी बदल जाता है। तरंग दैर्ध्य बदलेगी, it means वहां पर रंग भी बदलेगा, क्योंकि जो रंग है वो तरंग दैर्ध्य के ऊपर ही डिपेंड कर रहा है। अलग-अलग रंगों की तरंग दैर्ध्य अलग-अलग होती है, तो यदि तरंग दैर्घ्य बदल रही है इट मीन्स प्रकाश किरणों का रंग बदल रहा है। क्लियर? तो ये है अपवर्तन की घटना और अपवर्तन के नियम। एक बार अपवर्तन के नियम फिर से सुन लीजिए कि आपतित किरण, अपवर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही तल में स्थित होते हैं। दूसरा जो नियम है इसे हम स्नेल का नियम भी कहते हैं। आपतन कोण की ज्या, ये आपतन कोण है तो इसकी ज्या हो गई साइन आई, और अपवर्तन कोण की ज्या, अपवर्तन कोण यहां पर है आर, तो इसकी ज्या हो गई है साइन आर. तो आपतन कोण की ज्या साइन आई, अपवर्तन कोण की ज्या साइन आर, इन दोनों का जो रेशियो है अपवर्तनांक कहलाता है, नियत रहता है और पहले माध्यम और दूसरे माध्यम में प्रकाश के वेगों के अनुपात के बराबर होता है। क्लियर?
तीसरा नियम क्या है? जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो प्रकाश का जो वेग है वो बदल जाता है, साथ में तरंग दैर्ध्य और रंग बदल जाता है, बट आवृत्ति यह परिवर्तित रहती है। आवृत्ति में कोई बदलाव नहीं आएगा, जबकि चाल, रंग और प्रकाश की जो तीव्रता है उनमें बदलाव आ जाता है। क्लियर? तो ये थी प्रकाश के अपवर्तन की घटना, जिसको हमने किरण प्रकाश की के कॉन्सेप्ट पर आप लोगों को समझाया। क्लियर? अब हम बात करते हैं हाइगेन के तरंग सिद्धांत की। हाइगेन का जो तरंग सिद्धांत है वो क्या कहता है, समझ लीजिए। हाइगेन ने ये कहा था कि जो प्रकाश है वो अनुदैर्ध्य तरंगों के रूप में संचरित होता है। इन्होंने प्रकाश को अनुदैर्ध्य तरंग के रूप में माना। क्लियर? और वो जो तरंग है, अनुदैर्ध्य तरंग है, वो तरंगाग्र के रूप में संचरित होती है। इन्होंने एक वर्ड का प्रयोग किया जिसे तरंगाग्र कहा गया, वेव फ्रंट इसे कहा जाता है। देखिए तरंगाग्र एक्चुअल में है क्या? तरंगाग्र एक पृष्ठ होता है जिस पर प्रकाश की किरणें एक समान कला में होती है। कि एक ऐसा पृष्ठ जिस पर प्रकाश तरंगें एक समान कला में होती है, एक समान निधि में होती है, तरंगाग्र कहलाता है। क्या कहलाता है? तरंगाग्र कहलाता है। एक बार फिर से सुन लीजिए, ऐसा पृष्ठ जिस पर प्रकाश की तरंगें एक समान कला में, एक समान निधि में हो, तरंगाग्र कहलाता है। क्या कहलाता है? तरंगाग्र। तो हाइगेन ने यह कहा कि जो प्रकाश है वो तरंगाग्र के रूप में संचरित होता है। तो जैसे मान लीजिए कि ये हमारे पास में कोई किरण है, प्रकाश की किरण, तो तरंगाग्र इसके ठीक लंबवत, यदि ये समांतर किरणें हैं तो तरंगाग्र इसके ठीक लंबवत रहेगा। यह है तरंगाग्र डब्ल्यू डब्ल्यू डैश, तो जिसे हम वेव फ्रंट भी कहते हैं। प्रकाश की जो किरणें हैं वो इधर जा रही है, तरंगाग्र भी उनके प्रकाश ऐसे बढ़ रहा है आगे, तो ये जो तरंगाग्र है वो भी इसी प्रकार से आगे बढ़ता चला जाएगा। ये जो तरंगाग्र और प्रकाश किरणों के बीच का जो कोण होता है वो 90 डिग्री होता है। क्लियर? तो तरंगाग्र एक ऐसा पृष्ठ है, जैसे यहां पर आप समझना कि जैसे ये जो तरंग है वो ऐसे चल रही है ऐसे, तो यहां पर ये, ये वाला पॉइंट आ गया, तो इसमें भी ऐसा ही पॉइंट आना चाहिए, मतलब दोनों एक समान कला में होनी चाहिए। यदि आप इससे ज्यादा प्रकाश की किरणें लेते हैं तो सब में ये वाला जो पॉइंट है ना, मतलब ये इस पृष्ठ के ऊपर सारी तरंगों का, यदि सारी एक, एक तरंग सरंग पर है तो दूसरी भी सरंग पर, तीसरी भी सरंग पर, सभी तरंगे सरंग वाली अवस्था में होगी। तो उस पृष्ठ को हम कहते हैं तरंगाग्र। ऐसा पृष्ठ जिस पर प्रकाश तरंगे एक समान कला में होती है, मतलब ये तो सारी की सरंग है तो सभी तरंगे सरंग पर रहेगी, गर्त में है तो सभी तरंगे गर्त में रहेगी, मतलब उनका जो कला कोण है ना इस पृष्ठ के ऊपर वो सेम रहता है, कला कोण सेम रहता है। हम प्रकाश तरंगों को या किसी भी प्रकार की जो तरंग है उसको इस फॉर्म में लिख सकते हैं, और ये जो एंगल होता है इसको हम कहते हैं कला कोण। इसे क्या कहा जाता है? कला कोण कहा जाता है। और इस पृष्ठ के ऊपर इस पृष्ठ के ऊपर जिसे हम तरंगाग्र कह रहे हैं, सभी का कलाकोण सेम होना चाहिए। सभी का कलाकोण क्या होना चाहिए? सभी तरंगों का सेम होना चाहिए। जैसे मैंने यहां पर ये एक तरंग दिखाई, ये दूसरी तरंग दिखाई, ये तीसरी तरंग दिखाई, और सभी तरंगों का कलाकोण जिस पृष्ठ के ऊपर सेम होता है उसे हम तरंगाग्र कहते हैं, उसे वेव फ्रंट कहा जाता है। समझ आई बात? अब हम चलेंगे कि हाइगेन के इसी तरंगाग्र वाले कॉन्सेप्ट को लेते हुए हम अपवर्तन की व्याख्या यहां पर करने वाले हैं। तो देखिए, एक बार मैं यहां से इन सबको हटा देता हूं। हाइगेन के तरंग सिद्धांत से हम अपवर्तन की व्याख्या करने वाले हैं। अब देखिए, इसके लिए हम क्या करेंगे, एक अंतरापृष्ठ यहां पर ले रहे हैं। अंतरापृष्ठ एक ऐसा पृष्ठ होता है जो दो माध्यमों को अलग करता है। ये एम है, एम डैश से मैंने यहां पर दिखाया है। ये जो पृष्ठ है इसे हम कहते हैं अंतरा पृष्ठ। इसको हमने एम एम डैश से प्रदर्शित किया है। ये जो पृष्ठ है वो दो माध्यमों को अलग करता है। ऊपर वाले माध्यम को हमने ले लिया माध्यम फर्स्ट और इसे हमने ले लिया माध्यम सेकंड। अब देखिए, यहां से कोई तरंगाग्र पहले माध्यम से दूसरे माध्यम पर आपतित होता है तो वो अपवर्तित होकर दूसरे माध्यम में भी गति करेगा। तो देखिए कैसे एक तरंगाग्र एक माध्यम से दूसरे माध्यम में संचरित होता है। देखिए उसका भी जो तल है वो थोड़ा सा मुड़ जाएगा, थोड़ा सा घूम जाएगा, वो यहाँ पर हम देखने वाले हैं। देखिए इसको समझने के लिए भी हम प्रकाश किरणों का प्रयोग यहाँ पर करने वाले हैं। हम यहाँ पर दो समांतर प्रकाश किरणों को इस अंतरापृष्ठ के ऊपर आपतित करवा देते हैं, फिर उनका अपवर्तन भी यहाँ पर देख लेते हैं, फिर तरंगाग्र के हिसाब से उनको समझ लेते हैं। क्लियर? देखिए यहाँ पर हम ले लेते हैं ये दो प्रकाश की किरणें। ये हमारे पास में एक प्रकाश की किरण है, ये हमारे पास में एक दूसरी प्रकाश की किरण है। ये दो प्रकाश की किरणें हमने यहाँ पर ले ली है। इन दोनों प्रकाश की किरणों को हमने इस अंतरापृष्ठ के ऊपर आपतित करवाया है। इसे हम कह रहे हैं आपतित तरंगाग्र। इसे क्या कहा जाता है? आपतित तरंगाग्र कहा जाता है। क्लियर? एक बार मैं तरंगाग्र की बजाय किरणों से आप लोगों को अपवर्तन की घटना बता देता हूं, फिर उसके पश्चात हम बताएंगे कि कैसे तरंगाग्र एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाएगा। क्लियर?
तो देखिए ये वाली जो प्रकाश की किरण है वो इधर इस तरीके से इस पथ के ऊपर जानी चाहिए थी, बट ये अपने पथ से थोड़ी सी क्या हो जाती है, विचलित हो जाती है। ये वाली प्रकाश की किरण भी इस तरीके से विचलित हो जाती है। ये दोनों जो प्रकाश की किरणें हैं समांतर हैं, ये दोनों प्रकाश की किरणें हैं ये भी समांतर होगी। क्लियर। अब यहां पर आप देखेंगे कि जो प्रकाश की किरण है अंतरापृष्ठ पर आकर टकराती है उसके ठीक लंबवत मैं यहाँ पर ये एक रेखा खींच रहा हूं, ये जो रेखा है वो अभिलंब कहलाती है। इसको हमने एन एन डैश से रिप्रेजेंट कर दिया है। यहाँ पर भी हम एक अभिलंब ले लेते हैं, ये हमने ले लिया एक अभिलंब एन एन डैश। क्लियर। अभिलंब तथा आपतित किरण के मध्य का कोण है आपतन कोण कहलाता है, जिसे हमने आई से प्रदर्शित कर दिया है। अपवर्तित किरण तथा अभिलंब के मध्य का जो कोण है इसको हम अपवर्तन कोण कहते हैं, स्मॉल are से प्रदर्शित करते हैं। क्लियर। तो ये हमारे पास में है आपतन कोण, ये है अपवर्तन कोण। ये वाला कोण है ये भी अपवर्तन कोण है, ये कोण है वो आपतन कोण है, ये आपतन कोण है, ये अपवर्तन कोण, ये अपवर्तन कोण। यहां तक क्लियर हो जाना चाहिए। ये हमने प्रकाश के अपवर्तन को फिलहाल यहां तक प्रकाश किरणों के रूप में ही दिखाया है। अब मैं यहां पर लेकर चलूंगा तरंगाग्र। हाइगेन ये कहता है कि जो तरंगाग्र है वो प्रकाश किरणों के ठीक लंबवत पृष्ठ होता है। तो देखिए यहां से ये जो प्रकाश की किरणें आ रही है तो मेरे हाथ की भांति या इस डस्टर की भांति तरंगाग्र ऐसे आगे बढ़ेगा, इस तरीके से आगे बढ़ेगा। और हम यहां पर इसके एक भाग पर यहां से कोई तरंगाग्र मान लेते हैं कि ये कोई तरंगाग्र इसके ऊपर आपतित हो रहा है, ये कोई तरंगाग्र है जो कि इसके ऊपर आपतित हो चुका है। क्लियर। इस बिंदु को मैं नाम देता हूं ए, तरंगाग्र का बिंदु ए है, ये है बिंदु बी। इस ए बी को हम आपतित तरंगाग्र कहेंगे। ये जो ए बी है ये है आपतित तरंगाग्र, आपतित तरंगाग्र है। ए बी क्या है, एक आपतित तरंगाग्र है। फिर उसके पश्चात आप देखेंगे कि ये वाला जो भाग है, बिंदु जब बी यहां पर पहुंचता है, इस बिंदु को मैं नाम देता हूं B dash, B B dash पर जब पहुंचता है तो उतने में ये जो ए है वो एक बिंदु ए डैश पर पहुंच जाएगा। हम आपको बता दें कि माध्यम फर्स्ट और माध्यम सेकंड में प्रकाश के वेग अलग-अलग होंगे। यदि माध्यम अलग-अलग हैं तो प्रकाश के वेग भी अलग-अलग होंगे और इसी वजह से ये थोड़ा सा इस तरीके से मुड़ जाएगी। देखो इस माध्यम में प्रकाश का वेग हम मान लेते हैं सी वन, माध्यम फर्स्ट में प्रकाश का वेग है ये, माध्यम फर्स्ट में प्रकाश का वेग प्रकाश का वेग। क्लियर? और इस माध्यम में जो दूसरा वाला माध्यम है इसमें प्रकाश का वेग मान लेते हैं C2, प्रकाश का वेग, और यह है माध्यम दो में, माध्यम सेकंड में। क्लियर? देखिए ये दोनों यहां पर इस डायग्राम से स्पष्ट है कि माध्यम एक विरल माध्यम है, माध्यम दो एक सघन माध्यम है। विरल माध्यम से जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम में प्रवेश करती है तो प्रकाश का वेग थोड़ा सा घट जाता है। तो यहां से आप देखेंगे कि जब बिंदु, तरंगाग्र का बिंदु बी बी डैश पर पहुंचता है तो यहां से जो बिंदु ए है वो ए डैश पर पहुंच जाता है। ए कहां पहुंच जाता है? ए डैश पर पहुंच जाता है। आप यहां पर देखेंगे इस माध्यम में प्रकाश इतनी दूरी तय करता है तो इस माध्यम में इतनी ही दूरी तय कर पाता है। दिखने में भी दोनों में अंतर लग रहा है, ये दूरी ज्यादा है, ये दूरी क्या है, कम है। यहां पर ध्यान देंगे इस माध्यम में, माध्यम फर्स्ट में प्रकाश का वेग अधिक है, इतनी दूरी तय कर लेगा। उतने ही समय में, समय अंतराल सेम है, उतने ही समय में है माध्यम सेकंड में प्रकाश ए से ए डैश तक पहुंचता है, अर्थात कम दूरी तय करता है, कम वेग होता है। क्लियर? तो यहां तक डायग्राम आप लोगों को समझ में आ जाना चाहिए। अब देखिए इस डायग्राम में ये हमारे पास में जो ट्रायंगल बन रहा है इसमें इस कोण को हम फाइंड आउट कर रहे हैं। ये वाला जो एंगल आप देख रहे हैं ये है आई। ये कोण कितना है? आई, जो कि आपतन कोण कहलाता है। इस तरंगाग्र तथा आपतित किरण के मध्य का कोण, ये कोण 90 डिग्री है। ये कोण कितना डिग्री है? 90। ये वाला जो एंगल है ये हो जाएगा 90 माइनस आई, 90 माइनस आई। तो ये 90 माइनस आई है तो ये एंगल कितना हो जाएगा? आई हो जाएगा। ये एंगल कितना हो जाएगा? आई। क्लियर? अब आप यहां पर आप ध्यान देंगे इसी प्रकार से ये एंगल है आर, तो ये एंगल कितना हो गया? 90 माइनस आर. ये एंगल कितना हो गया? 90 माइनस आर. ये आर है, ये 90 माइनस आर है, तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा? आर के इक्वल हो जाएगा। किसके इक्वल हो जाएगा? आर के इक्वल। तो ये वाला एंगल आई आ चुका है, ये आर आ चुका है। अब यहां पर हम देखेंगे कि बी बी डैश किसके तुल्य है, ए ए डैश किसके तुल्य है। फिर हम यहां पर हाइगेन के तरंग सिद्धांत से जो स्नेल का नियम है उसको यहां पर प्रूफ करने वाले हैं। देखिए कि तरंगाग्र के बिंदु बी को बी डैश पर पहुंचने में जो लगा समय है वो हम टी कंसीडर कर लेते हैं। वेग यहां पर है C one, then B B dash दूरी कितनी होगी? देखिए मैं यहां पर पुट कर रहा हूं कि तरंगाग्र के बिंदु, देखिए ज़्यादा थ्योरी मैं यहाँ पर पुट नहीं कर रहा हूँ। यदि आपको इस टॉपिक के, इस चैप्टर के नोट्स प्राप्त करने हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप पर, व्हाट्सएप नंबर मैं आपको यहाँ पर दूंगा, जिस पर आप व्हाट्सएप करके इस चैप्टर के, इस टॉपिक के नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखिए तरंगाग्र के बिंदु, तरंगाग्र के बिंदु बी को बी डैश पर पहुंचने में, पहुंचने में लगा समय, लगा समय टी है। उतने ही समय में, उतने ही, उतने ही समय में, उसी टाइम इंटरवल में ए कहां पहुंच जाता है? ए डैश पर पहुंच जाता है। समय में ए ए डैश पर पहुंच जाता है। ए कहां पहुंच जाएगा? ए डैश पर पहुंच जाता है। ए कहां पहुंच जाएगा? ए डैश पर पहुंच जाएगा। क्लियर? यहां तक समझ में आ जाना चाहिए। अब देखिए बी बी डैश जो दूरी है वो कितनी होगी? बी बी डैश, यहां से है दूरी, यहां से लेकर यहां तक की, और दूरी बराबर होता है चाल इंटू समय। समय हमने कंसीडर कर लिया कि यहां से प्रकाश किरण को यहां तक पहुंचने में लगा समय टी है। कितना समय लगा है? स्मॉल टी के बराबर। तो समय लग गया टी, और इस माध्यम में प्रकाश की जो चाल है वो है सी वन। तो, अ, दूरी बराबर हम चाल इंटू समय पुट कर सकते हैं। इसे C one into T put किया जा सकता है। इसको हमने दे दिया समीकरण एक। देखिए दूरी बराबर हम क्या जानते हैं? चाल इंटू में समय। तो हमने चाल सी वन ले ली, समय टी है ही। क्लियर? इसी प्रकार से आप देखेंगे कि जो ए है वो ए डैश तक पहुंचने में लगा समय भी टी ही लेता है। देन ए ए डैश किसके इक्वल होगा? ए ए डैश बराबर सी टू टी, क्योंकि दूसरा वाला जो माध्यम है इस माध्यम में प्रकाश की जो चाल है वो है सी टू, समय है टी। तो दूरी बराबर यहां पर भी क्या आ गया? चाल इंटू समय, चाल सी टू, समय कितना लगा? टी।
समीकरण एक और दो आप लोगों को समझ में आ जानी चाहिए। अब इसके पश्चात आप देखिए, हम यहाँ से इस एंगल आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या, इन दोनों ट्रायंगल से फाइंड आउट करेंगे। तो कौन सा त्रिभुज लें, ए बी बी डैश त्रिभुज ये हमने ले लिया ए बी बी डैश से साइन आई। साइन आई का मतलब हो गया आपतन कोण की ज्या। हमें स्नेल का नियम फाइंड आउट करने के लिए आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या फाइंड आउट करनी है। तो आपतन कोण की ज्या तो यहां पर कितनी हो गई, लंब तो कितना है, इस आई के सामने वाली जो भुजा है वो लंब होगी। ये आपतित किरण और तरंगाग्र के मध्य का कोण नब्बे, यहां पर ये अपवर्तित तरंगाग्र तथा किरण, प्रकार अपवर्तित किरण के बीच का एंगल नब्बे। तो ये वाला जो भुजा है बी बी डैश, इसका लंब है। बी बी डैश क्या है, इसका लंब कहलाती है। तो बी बी डैश अपॉन कर्ण नब्बे डिग्री के सामने वाली भुजा होती है जो कि ए बी डैश के बराबर है, ए बी डैश के इक्वल है। इसको मैं देता हूं इक्वेशन नंबर तीन। यहां तक आप लोगों को आ गया समझ में। अब देखिए त्रिभुज, अब की बार हम ले रहे हैं A A dash B dash, A A dash B dash से हम यहां से ज्ञात करेंगे साइन आर. क्या ज्ञात कर रहे हैं आप पे, साइन आर, अपवर्तन कोण की ज्या। तो यहां पर ये एंगल आर है, इसके सामने वाली भुजा ए ए डैश इसका लंब हो जाएगी। तो ए ए डैश बट्टे में कर्ण A B dash, A B dash इसका कर्ण हो गया। यह आ गई हमारे पास में इक्वेशन नंबर चार। अब देखिए हमें स्नेल का नियम फाइंड आउट करना है, sine I upon sine R ज्ञात करना है। तो समीकरण तीन के अंदर किसका भाग लगा दीजिए, समीकरण तीन भाग चार से, तीन भाग चार से तो हमें क्या मिलेगा, ध्यान देंगे, sine I upon sine R बराबर आई का मान कितना है, B B dash upon A B dash. Sine R का मान कितना है, A A dash upon A B dash. यहां पर आप ध्यान देंगे ए बी डैश और ए बी डैश कट जाएगा क्योंकि ये भी इसके बट्टे के नीचे है, ये भी इसके बट्टे के नीचे है, तो ये दोनों एक दूसरे को क्या कर देंगे, कैंसिल कर देंगे। देन क्या मिलेगा हमें, sine I upon sine R बराबर B B dash upon A A dash मिल जाएगा। क्लियर। अब बी बी डैश की वैल्यू समीकरण एक से, ए ए डैश की वैल्यू समीकरण दो से, ये रहा समीकरण एक, ये रहा समीकरण दो।
दोनों की वैल्यू पुट कर दीजिए। देन हमें क्या मिल रहा है, C one T upon C two T. T से टी कैंसिल हो गया, sine I upon sine R बराबर C one upon C two, जो कि एक कांस्टेंट होता है, नियत वैल्यू होती है। और यही क्या है, स्नेल का नियम है। यही क्या है, स्नेल का नियम, अपवर्तन का दूसरा नियम है, अपवर्तन का दूसरा नियम। तो हमने यहां पर अपवर्तन का दूसरा नियम पुट, अ, प्रूफ कर दिया है, हाइगेन के तरंग सिद्धांत से फाइंड आउट कर दिया है। पहला नियम हम इस डायग्राम से भी बता सकते हैं कि आपतित किरण, अपवर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही तल में अवस्थित होते हैं, मौजूद होते हैं। ये स्नेल का नियम हमने प्रूफ कर ही दिया। अब देखिए, मैं किसी समतल तरंगाग्र को प्रिज्म पर आपतित करवाऊंगा, इसके साथ में हम लेंस पर और एक अवतल दर्पण पर उसका आपतन करवाएंगे। हम देखेंगे कि उनका अपवर्तन होने के पश्चात जो तरंगाग्र है वो किस प्रारूप में होगा, कौन से रूप में होगा। क्लियर? एक बार इसको हटा देते हैं, फिर हम बात करेंगे। देखिए, अब हम यहाँ पर किसी प्रिज्म के द्वारा, किसी उत्तल लेंस के द्वारा और अवतल दर्पण के द्वारा जब उनके ऊपर कोई समतल तरंगाग्र आपतित होता है तो वो किस तरीके से अपवर्तित या परावर्तित होता है वो यहाँ पर देख लेते हैं। सबसे पहले हम लेते हैं प्रिज्म। ये हमारे पास में है एक प्रिज्म और इस प्रिज्म के ऊपर हम एक समतल तरंगाग्र आपतित करवा रहे हैं। ये हमारे पास में है एक समतल तरंगाग्र और जो प्रकाश की किरणें होती है वो इस समतल तरंगाग्र के ठीक लंबवत दिशा में होती है। ये है डब्ल्यू डब्ल्यू डैश, इसे हम आपतित तरंगाग्र कहते हैं, आपतित तरंगाग्र कहेंगे। देखिए, हम आपको एक बार याद दिला दें, किसी प्रिज्म से प्रकाश की किरणों का अपवर्तन किस तरीके से होता है। जब कोई प्रकाश की किरण इधर से आपतित होती है तो ये जब इस माध्यम में प्रवेश करती है तो थोड़ी सी इस तरीके से मुड़ जाएगी, और जब ये यहाँ से प्रवेश करेगी थोड़ी सी और मुड़ जाएगी। तो ये इस तरीके से हमने, अ, प्रकाश किरण का किसी प्रिज्म द्वारा जो अपवर्तन है वो पहले ही पढ़ा है। हमने थोड़ा सा डायग्राम इस तरीके से बताया आप लोगों को।
कि जब कोई प्रकाश की किरण इस तरीके से आपतित होती है तो ऐसे जाकर ऐसे जाएगी, एक ही बात है, मतलब इस पृष्ठ से भी अपवर्तित होगी, इस पृष्ठ से भी अपवर्तित होगी। हम यहां पर क्या कर रहे हैं, ये जो सारी एरो के निशान आप देख रहे हैं ये प्रकाश किरणों की दिशा है, जबकि ये वाला जो आप सीधी रेखा देख रहे हैं ये हमारे पास में है तरंगाग्र, समतल तरंगाग्र का यहां पर हम आपतन करवा रहे हैं। हम ये जानते हैं कि जब इस तरीके से प्रकाश की किरणें आपतित होती है, ऐसे यदि प्रकाश की किरणें आपतित होती है तो ये इस पृष्ठ से इस तरीके से अपवर्तित होकर एक दूसरे के समांतर हो जाएगी, ऐसे ऐसे एक दूसरे के क्या हो जाएगी, समांतर हो जाएगी। तो यहां पर जो तरंगा, ये जैसे एक तरंगाग्र है डब्ल्यू डब्ल्यू डैश आपतित तरंगाग्र, तो ये जो डब्ल्यू डब्ल्यू डैश अपवर्तन के पश्चात इस तरीके से थोड़ा सा मुड़ जाएगा, झुक जाएगा। क्लियर? तो यहां पर हम इस तरीके से दिखा सकते हैं कि यहां से जो तरंगाग्र आपतित होता है तो जो तरंगाग्र अपवर्तन के पश्चात इस प्रकार से थोड़ा सा क्या हो जाएगा, झुक जाएगा, इस तरीके से हमें प्राप्त होता है। तो प्रिज्म के ऊपर जब कोई समतल तरंगाग्र आपतित होता है तो थोड़ा सा झुक जाएगा, अपवर्तित तरंगाग्र हमें इस प्रकार से मिलेगा। क्लियर? अपवर्तित तरंगाग्र थोड़ा सा आपतन की दिशा से झुक जाता है। क्लियर? अब देखिए, हम यहां पर आप अब की बार ले रहे हैं उत्तल लेंस, और इस उत्तल लेंस के ऊपर भी हम आपतित करवा रहे हैं समतल तरंगाग्र को। तो समतल तरंगाग्र होता है उसकी ठीक लंबवत दिशा में, ये भी हमारे पास में क्या है, एक आपतित तरंगाग्र है। और जो प्रकाश की किरणें होती है वो इस तरीके से होगी, ऐसे संचरित होगी। और हम ये जानते हैं कि जब किसी उत्तल लेंस पर, ये हमारे पास में एक उत्तल लेंस है और इसकी मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली जो प्रकाश की किरणें हैं वो उत्तल लेंस के द्वारा फोकस बिंदु पर मोड़ दी जाती है। किधर मोड़ दी जाएगी? फोकस बिंदु पर मोड़ दी जाएगी। इस तरीके से हमें प्राप्त होती है। तो देखिए यहां पर ये हमारे पास में एक तरीके से समतल तरंगाग्र हो गया है डब्ल्यू डब्ल्यू डैश, और यहां पर ये गोलीय तरंगाग्र के रूप में प्राप्त हो जाएगा। डब्ल्यू डब्ल्यू डैश कैसा तरंगाग्र प्राप्त होगा? एक गोलीय तरंगाग्र जो इस उत्तल लेंस के फोकस बिंदु की ओर जा रहा है। किधर जा रहा है? इस उत्तल लेंस के फोकस बिंदु की ओर अग्रसर है। तो यहां से जो तरंगाग्र है आगे बढ़ रहा है और उत्तल लेंस से जब वो अपवर्तित होता है तो अपवर्तन के पश्चात वो एक गोलीय तरंगाग्र में कन्वर्ट हो जाएगा। किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? गोलीय तरंगाग्र में कन्वर्ट हो जाएगा। इस तरीके से प्राप्त होगा। क्लियर?
ऐसे प्राप्त होता है, ऐसे प्राप्त होगा। ये है हमारे पास में किसी उत्तल लेंस से अपवर्तित तरंगाग्र जो कि फोकस बिंदु की ओर अग्रसर होगा, एक गोलीय तरंगाग्र। यहां पर तो तरंगाग्र क्या होगा, समतल तरंगाग्र है, बट थोड़ा सा झुक जाता है। ये गोलीय तरंगाग्र यहां पर हमें प्राप्त होगा। अंत में हम यहां पर बात करेंगे कि यदि किसी तरंगाग्र को किसी अवतल दर्पण पर आपतित कराया जाता है तो क्या होगा। ये हमारे पास में है एक अवतल दर्पण और इसके ऊपर हम आपतित करवाएंगे एक समतल तरंगाग्र। ये हमारे पास में है समतल तरंगाग्र, इस तरीके से ये एक समतल तरंगाग्र इधर आगे बढ़ रहा है डब्ल्यू डब्ल्यू डैश, और जब ये तरंगाग्र इसके ऊपर आपतित होगा तो ये भी एक गोलीय तरंगाग्र के रूप में कन्वर्ट हो जाएगा जो कि इस उत्तल लेंस के फोकस बिंदु की ओर अग्रसर होगा। इस उत्तल लेंस के, सॉरी, इस अवतल दर्पण के, यहाँ पर क्या है, ये अवतल दर्पण, इस अवतल दर्पण के फोकस बिंदु की ओर अग्रसर होगा। यहाँ पर उत्तल लेंस है और इसके भी ये फोकस बिंदु की ओर अग्रसर हो रहा है। क्लियर विद्यार्थियों, ये टॉपिक आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम आपको बता दें हमारे youtube channel के व्हाट्सएप नंबर, जिससे आप हस्तलिखित नोट्स प्राप्त कर सकते हैं, nine four six zero two three nine three five eight से केवल व्हाट्सअप करना है, कॉल नहीं करना है। आज के इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।